तो आज हम बात करेंगे श्री वृंदावन चंद्र दास के बारे में और उस उसमें भी एक पर्टिकुलर वीडियो आई थी dharmalive करके, एबीपी जो न्यूज़ चैनल है उसका एक ब्रांच है dharmalive करके, तो उस पर एक वीडियो अपलोड हुआ था। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या वीडियो था और फिर उसके आगे की कहानी आपको समझा देता हूँ। तो ये वीडियो अपलोड हुआ था इस dharmalive नामक यूट्यूब चैनल में। इसका टाइटल था क्या धर्म गुरु कर रहे हैं धर्म का व्यापार पार्ट टू give gita. कि जितने भी लोग इस एपिसोड में आए थे उनमें जो सबसे विद्वान माना जा रहा है वो है give gita की तरफ से, ये हैं आपके वृंदावन चंद्र दास जी, जिस प्रकार से आप कमेंट में पढ़ सकते हैं। जय गौरांग राधाश्याम बोल रहे हैं, श्री वृंदावन चंद्र दास जी के ज्ञान और भक्ति को प्रणाम। जिसके पास असली ज्ञान होता है उसके संपूर्ण जीवन एवं आचरण में झलकता है। श्री गुरुदेव श्री वृंदावन चंद्र दास जी सदैव विजयी हों। जय श्री प्रभुपाद। ठीक है, अगला बोल रहा है हरे कृष्णा वृंदावन चंद्र दास जी ट्रू नॉलेज। कुल मिलाकर लोग इनकी प्रशंसा कर रहे हैं। लोगों के अनुसार इन तीनों में से तीन लोग जो इसमें मौजूद थे इनमें से सबसे बड़ा ज्ञानी वृंदावन चंद्र दास था। आज मैं आपको अभी इसी में ऐसे बता देता हूँ कि किस प्रकार से आ, इन्होंने आ, बिल्कुल सरासर झूठ बोला है इस एपिसोड के अंदर, तो वो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। वो भी खासकर Bhagwat Gita को लेकर झूठ बोल रहे हैं, जिसका ये प्रचार कर रहे हैं। यानी कि जो give gita लिखा हुआ है ना, जिनका जिस नाम से इनका यूट्यूब चैनल भी चलता है और इनकी संस्था भी इसी नाम से है, give gita, यानी कि गीता दें, गीता दें, गीता दें। तो जो give gita यानी कि गीता के नाम पर झूठ बोल रहे हैं, गीता में जो नहीं लिखा हुआ है वो बोल रहे हैं, गीता में जो नहीं लिखा हुआ है वो ऐसा उसे मिसरिप्रेजेंट कर रहे हैं, अपने मनगढ़ंत उसमें जोड़ के, मतलब जो कि संस्कृत के श्लोक में कहीं भी लिखा नहीं हुआ है वैसे वाक्य, वैसे सेंटेंस, वैसे शब्द उस श्लोक के अंदर जोड़ के ये लोगों को बता रहे हैं। एग्जैक्टली मैं क्या कहना चाह रहा हूँ ये आप थोड़ा सा सुन लीजिए, तब आपको कहानी समझ में आएगी।
नहीं कर सकता। और उसी Bhagwat Gita के अंदर जो भगवान कृष्ण ने बोली, अठारहवें अध्याय के पचपनवें श्लोक के अंदर बड़ा क्लियर कहते हैं, भक्त माम अभिजानति।
ठीक है, अभी आप देख लीजिए कौन से इंस्टेंट पे इन्होंने बोला है, तो आप भी जाके चेक कर सकते हैं। थर्टी सेवन थर्टी थ्री पे ऐसा इन्होंने बोला है, दोबारा से सुन लीजिए Bhagwat Gita के अठारहवें अध्याय के पचपनवें श्लोक के अंदर, दोबारा सुन लीजिए।
ऐसा नहीं कर सकता। और उसी Bhagwat Gita के अंदर जो भगवान कृष्ण ने बोली, अठारहवें अध्याय के पचपनवें श्लोक के अंदर बड़ा क्लियर कहते हैं, भक्त माम अभिजानति यावन यस्यास्मि तत्वता।
ठीक है, अठारहवें अध्याय के पचपनवें श्लोक के अंदर, ठीक है, ये बोल रहे हैं। इसका फिर अभी अनुवाद करके भी बताएंगे कि इसका क्या अनुवाद है।
तत्व से मुझे सिर्फ मेरा भक्त जान सकता है ना।
ध्यान से सुनना, इन्होंने बोला तत्व से सिर्फ मेरा भक्त मुझे जान सकता है, सिर्फ मेरा भक्त मुझे जान सकता है। एक एक शब्द को आपको गौर से सुनना है, क्योंकि ऐसे ही ये लोग मैनिपुलेट करते हैं। अगर आप गौर से नहीं सुनोगे तो आपको समझ में नहीं आएगी कहानी। दोबारा सुनिए ध्यान से।
बड़ा क्लियर कहते हैं, भक्त माम अभिजानति यावन यस्यास्मि तत्वता, तत्व से मुझे सिर्फ मेरा भक्त जान सकता है,
तत्व से मुझे मेरा सिर्फ भक्त जान सकता है, यानी कि ये एक, एक वर्ड टू वर्ड आप देखिए, उसके बाद अगले, अगला क्या बोल रहे हैं अगले सेंटेंस ये
ना ज्ञानी ना योगी ना ध्यानी। बड़ा क्लियर कर दिया है। परंतु
देखिए, ठीक है, ये बोल रहे हैं तत्व से सिर्फ मेरा भक्त मुझे जान सकता है, ना योगी ना ज्ञानी ना ध्यानी, ठीक है। ये है इस श्लोक का अनुवाद इनके अनुसार, ठीक है साहब, यानी कि Bhagwat Gita के 18वें अध्याय के 55वें श्लोक का अनुवाद इनके अनुसार ये है कि तत्व से सिर्फ मेरा भक्त मुझे जान सकता है, ना ज्ञानी ना योगी ना ध्यानी, ठीक है। एक बार और सुन लीजिए अगर कोई आपको शंका रह गई हो मन में तो।
भगवान श्री कृष्ण क्लियर है ये, किसको इस पे कोई बहस नहीं कर सकता। और उसी Bhagwat Gita के अंदर जो भगवान कृष्ण ने बोली 18वें अध्याय के 55वें श्लोक के अंदर बड़ा क्लियर कहते हैं, भक्त्य माम अभिजानति यावन यस्यास्मि तत्वता, तत्व से मुझे सिर्फ मेरा भक्त जान सकता है, ना ज्ञानी ना योगी ना ध्यानी। बड़ा क्लियर कर दिया है। परंतु चक्कर यह है कि लोग पढ़ते ही नहीं है।
अच्छा, लोग पढ़ते नहीं है साहब Bhagwat Gita, यही तो इनका जो अंधविश्वास है, आज इनकी पोल खोलेगा कि लोग पढ़ते ही नहीं है Bhagwat Gita, तो हम भी उठा लेते हैं। ऐसा थोड़ी है कि कोई कुछ भी बोल के चला जाएगा और हम मान लेंगे। हमने भी साहब Bhagwat Gita उठा ली है और उसका हम 18वें अध्याय का 55वां श्लोक आपको खोल के दिखा रहे हैं। तो ये Bhagwat Gita है, ठीक है, ये है श्रीमद् Bhagwat Gita, ठीक है साहब, और इसका 18वां अध्याय का 55वां श्लोक जिसका ये वर्णन कर रहे थे, ठीक है, ये सेम श्लोक है, ठीक है। इसमें इसका देख लेते हैं इसका अनुवाद क्या है। इसका अनुवाद है, उस पराभक्ति के द्वारा वह मुझ परमात्मा को मैं जो हूँ और जितना हूँ ठीक वैसे का वैसा तत्व से जान लेता है। और जो सेकंड लाइन थी उसका तो इन्होंने अनुवाद करा भी नहीं था, ना उसे मेंशन करा था। तो ये जो इसके बाद में लिख रहा है कि तथा उस भक्ति से मुझ, मुझको तत्व से जानकर तत्काल ही मुझ में प्रविष्ट हो जाता है, तो ये उन्होंने मेंशन वैसे भी नहीं की थी, ना संस्कृत में ना हिंदी में, खाली ऊपर वाली लाइन मेंशन करी थी। लेकिन इन दोनों ही लाइनों में से इस पूरे श्लोक के अंदर ये जो इन्होंने बोला था केवल सिर्फ, इन्होंने जो बोला था कि सिर्फ मेरा भक्त मुझे जान सकता है, ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ। उस पराभक्ति के द्वारा वह मुझ परमात्मा को जान सकता है, सिर्फ मेरा भक्त जान सकता है, ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ, ना तो संस्कृत में ना ही हिंदी में। अब आप ये बोल सकते हैं कि साहब ये संस्कृत में हो सकता है लिखा हो, इन्होंने इसका ट्रांसलेशन गलत कर दिया हो, तो इसका भी मैं अभी आपको दिखा दूंगा कि ट्रांसलेशन गलत नहीं है, संस्कृत में भी ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ। और ये जो दूसरी लाइन उन्होंने बोली थी कि ना ज्ञानी ना ध्यानी ना योगी, ऐसा भी इसके अंदर कहीं नहीं लिखा हुआ कि ना ज्ञानी जान सक, ना ज्ञानी ना ध्यानी ना योगी। ये जो सेकंड लाइन में इन्होंने बोला था कि तत्व से सिर्फ मेरा भक्त मुझे जान सकता है, ना ज्ञानी ना योगी ना ध्यानी, तो ये ना तो ये सेकंड लाइन इसमें कहीं लिखी हुई और ना ही सिर्फ जो बोला था इन्होंने सिर्फ मेरा भक्त जान सकता है, ये भी नहीं लिखा हुआ। इसमें ये बोला गया कि भक्ति के द्वारा, उस पराभक्ति के द्वारा वह मुझ परमात्मा को जो मैं हूँ जितना हूँ ठीक वैसे का वैसा तत्व से जान लेता है। ठीक है, सिर्फ भक्त जान पाता है, ये इनकी मनगढ़ंत बात है। अभी मैं आपको और अच्छे से क्लियर कर देता हूँ। ये दूस-, ये एक और Bhagwat Gita है जिसमें जो संस्कृत के वर्ड हैं उसके भी मतलब दे रखे हैं। ठीक है, ये वही सेम श्लोक है, आप टैली कर सकते हैं, सेम एग्जैक्टली वही श्लोक है, अठारहवें अध्याय का पचपनवां श्लोक। तो आप देख सकते हैं इसमें भी भक्त्या, भक्त्या इसका अर्थ पराभक्ति से, माम मुझे, यावान मैं जितना हूँ, चा और या जो, ठीक है, अस्मि हूँ, तत्वतः तत्व से, अभिजानति जान लेता है, तथा फिर मुझे तत्व से जानकर तत्काल मुझमें प्रविष्ट हो जाता है। इसमें भी सिर्फ भक्त जान सकता है बिल्कुल नहीं लिखा हुआ है। जो सिर्फ जो शब्द है कि केवल या सिर्फ भक्त मुझे जान सकता है, जो इन्होंने मेंशन करा था, ये बिल्कुल भी नहीं लिखा हुआ पूरे संस्कृत के अंदर। आप देख सकते हैं किसी भी संस्कृत में जो पूरा श्लोक है उसमें से किसी भी शब्द का, संस्कृत के किसी भी श-, इनमें से किसी भी शब्द का अर्थ सिर्फ नहीं होता है। सिर्फ इन्होंने अपने मनगढ़ंत से इसमें खाम खाम इसमें घुसेड़ दिया है, सिर्फ जैसा कुछ भी नहीं है, कोई सा भी शब्द नहीं है इसमें। आप टैली कर सकते हैं जितने भी शब्द यहाँ पर लिखे हुए हैं इनमें से कोई सा भी शब्द सिर्फ या केवल को संबोधित नहीं कर रहा है, लेकिन इन्होंने अनुवाद करते समय खाम काम है कि सिर्फ भक्त जान सकता है, ये बेफालतू में घुसेड़ दिया, क्योंकि ये खुद को भक्त कहते हैं, इसलिए इन्होंने अपने आप को सुपीरियर दिखाने के लिए और बाकी लोगों को इन्फीरियर करने के लिए कि ना ज्ञानी ना ध्यानी ना योगी, ये भी नहीं लिखा हुआ कहाँ कहीं पर भी कि ना ज्ञानी ना ध्यानी ना योगी जान सकता है, ये भी अपने आप से घुसेड़ दिया इन्होंने। तो इस प्रकार से ये Bhagwat Gita को मिस रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, आपको कहानी समझ में आ गई होगी। अभी मैं आपको समझाता हूँ कि जो केवल शब्द आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है। तो अभी ये इनकी इस्कॉन की Bhagwat Gita है, यहाँ से आप देख लीजिए, ये इस्कॉन की, ये इस्कॉन की Bhagwat Gita है। और इसमें भी अगर हम अठारहवें अध्याय के पचपनवें श्लोक को खोलेंगे, अठारहवें अध्याय का, ठीक है, यही सेम श्लोक है, पचपनवा श्लोक। तो इसमें भी आप देख सकते हैं, इसमें भी इन्होंने जितने भी इस श्लोक के अंदर जो संस्कृत के शब्द हैं, भक्तायाम, अस्मि, माम, अभिजानति, यावान, चा, ये सारे शब्द मेंशन कर रखे हैं। और इसमें से भी किसी के अंदर भी इनकी खुद की जो इस्कॉन की गीता है उसके अंदर में भी किसी भी संस्कृत का जो शब्द नहीं है जो कि केवल को संबोधित कर रहा हो, लेकिन जब ये अर्थ करने पर आते हैं तो यहाँ पर इन्होंने केवल को खाम खामे घुसेड़ दिया कि केवल भक्ति के द्वारा मुझ भगवान को यथारूप से जाना जा सकता है, जबकि केवल ये जो यहाँ केवल लिखा हुआ है, केवल भक्ति के द्वारा, ऐसा केवल को संबोधित करने वाला एक भी शब्द इस पूरे संस्कृत के ये जो श्लोक है इसमें कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ। आप पूरा देख सकते हैं। पहला है भक्तायाम, यानी कि शुद्ध भक्ति से, ये भी केवल नहीं ले-, केवल नहीं है। अगला है माम, तो माम मतलब मुझको, इसमें भी केवल नहीं है। अभिजानति मतलब जान सकता है, ये भी केवल नहीं है।
यावान जितना, ये भी केवल नहीं है, ठीक है। अस्मि जैसा मैं हूँ, ये भी केवल नहीं है। उसके बाद आता है तत्वता, सत, सत्यता, ये भी केवल नहीं है। उसके बाद ततो तत्पश्चात माँ मुझे, तत्वतो, ठीक है, सत्यता, ज्ञात्वा जानकर प्रवेश करता है, और तदंतरम तत्पश्चात, ठीक है। तो इसमें से किसी में भी केवल केवल जैसा कुछ है ही नहीं, लेकिन जब ट्रांसलेशन में लिखने की बात आई तो खाम खाम में ज़बरदस्ती केवल घुसेड़ दिया बीच में कि केवल भक्ति से मुझ भगवान को जाना जा सकता है। और ये जो सेकंड लाइन उन्होंने बोली थी वो तो इसमें भी नहीं लिखी हुई कि ना योगी ना ज्ञानी ना ध्यानी मुझे जान सकता है, ये इसमें भी नहीं लिखी हुई, ये तो उन्होंने अपने मन से ही ऐड कर दी। तो पहला तो ये केवल जो शब्द है ये यहाँ पर कहीं संस्कृत में लिखा नहीं हुआ। उसके बाद ये जो सेकंड लाइन उन्होंने बोली है कि ना योगी ना ध्यान ध्यानी मुझे जान सकता है, वो इन्होंने खाम खामे इसमें घुसेड़ दी है। वो मैंने आपको पूरे पूरा इस्कॉन की उससे भी दिखाई और ये जो गीता प्रेस की आती है इसमें भी दिखाई, कहीं पर भी ये केवल शब्द नहीं है। और ये जो और हमसे बोल रहे हैं कि लोग Bhagwat Gita को पढ़ते नहीं हैं। अब देखिए कितनी शर्म की बात है,
भक्तों की भक्त ना ज्ञानी ना योगी ना ध्यानी, बड़ा क्लियर कर दिया
ये देखिए बड़ा क्लियर कर दिया। और ये जो बोला हुआ है ये कहीं पर भी लिखा नहीं हुआ,
है। परंतु चक्कर यह है कि लोग पढ़ते ही नहीं है।
लोग पढ़ते ही नहीं, तभी तो आप उसको मिसरिप्रेजेंट करके यहाँ पे बोल देते हैं और उसके बाद लोग कमेंट में आपकी तारीफ भी कर रहे हैं। मतलब लोग कितने महामूर्ख हो सकते हैं इस बात की आप इसी समझ सकते हैं कि लोग क्रॉस वेरीफाई जाके करते ही नहीं है। भाई Bhagwat Gita सबके घर में उपलब्ध है, जाके खोल लिए अठारहवां अध्याय पचपनवा श्लोक, लेकिन उतना उतना इतना आलसीपन आ चुका है कि उतना भी नहीं किया जा रहा है इन पे।